हेलो, कैसे हैं आप लोग? तो आज की रेसिपी palak dal की है। यहाँ मैं मूंग दाल ले रही हूँ, ग्रीन वाली splits. ये मैंने एक कप के अराउंड ली है। टू थ्री टाइम्स इसको अच्छे से वॉश करके हम फाइव मिनट्स के लिए सोक करेंगे। तो मैं इसे सोक होने के लिए रख दे रही हूँ फाइव मिनट्स के लिए। तब तक हम अपने वेजिटेबल्स कट कर लेते हैं। मैंने यहाँ वन Bunch के अराउंड palak लिया है, इसको हम फाइन चॉप कर लेंगे। मैं ये अलग तरीके से रेसिपी बनाने वाली हूँ। इसे हम कुकर में कुक नहीं करने वाले हैं, कुकर में सिर्फ हम दाल कुक करेंगे। हमारे यहाँ palak चॉप्ड हो चुके हैं। मैंने मीडियम साइज़ के अनियंस लिए हैं, इसको फाइनली चॉप करेंगे। टमाटर को भी हम फाइन चॉप्ड कर लेंगे। अभी सब्जियाँ कट हो चुकी हैं, अब हम दाल कुक करेंगे। यहाँ पे मैंने कुकर चढ़ा दिया है और कुकर में मैं यहाँ डेढ़ गिलास पानी दे रही हूँ गर्म होने के लिए। उसके बाद हम इसमें दालें जो हमने सोक की थी वो डालेंगे। पानी गर्म हो रहा है, मैं यहाँ पे दूसरी साइड कढ़ाई चढ़ा रही हूँ ताकि अपने palak इसमें रोस्ट कर सके हम। दालों का पानी हम फेंक देंगे। दाल को उसके बाद हम ट्रांसफ़र करेंगे कुकर में। पानी भी गर्म हो चुका है, इसमें हम दालों को डाल देंगे। दाल डालने के बाद इसमें थोड़े से मसाले की ज़रूरत होगी। एक टिप है यहाँ, दाल उबलने के बाद ही हमें गैस का ढक्कन लगाना है ताकि दालें हमारी बाहर ना आए। यहाँ मैं एक चम्मच हल्दी डाल रही हूँ। वन टेबलस्पून हम salt डालेंगे और हाफ टेबलस्पून हम black pepper डालेंगे। हाफ टेबलस्पून मैं यहाँ ऑयल डाल रही हूँ ताकि दालें बाहर ना फेंकें। दूसरी साइड यहाँ हमारी कढ़ाई भी गर्म हो गई है। अब इसमें हम तीन चम्मच की लगभग तेल डाल देंगे। मैं यहाँ मस्टर्ड ऑयल यूज़ कर रही हूँ, जो ऑयल खाते हो आप वही यूज़ करें। तो दाल यहाँ हमारी उबल चुकी है, इसका हम ढक्कन लगा देंगे। गर्म हो गया है, इसमें मैं वन टेबलस्पून ज़ीरा दे रही हूँ। ज़ीरा चटकने के बाद इसमें हम फाइन चॉप्ड अनियंस डालेंगे। अनियंस को हम ज़्यादा ब्राउन नहीं करेंगे, हल्का सा पिंक हो जाए उसके बाद इसमें हम टमाटर डाल देंगे।
हाफ़ टी स्पून मैं यहाँ सॉल्ट डाल रही हूँ और सॉल्ट आप अपने अकॉर्डिंग के हिसाब से दें क्योंकि दालों में भी हमने नमक डाला है। वन फोर्थ टी स्पून मैं यहाँ turmeric डाल रही हूँ। टमाटर यहाँ सॉफ्ट हो गया, अब मैं इसमें palak डाल रही हूँ। palak को डालने के बाद हमें एक दो बार स्टर करके इसको थोड़ी देर के लिए छोड़ देना है जब तक इसमें पानी ना छोड़ दे। यहाँ मैंने कढ़ाई में palak इसलिए रोस्ट कर रही हूँ क्योंकि palak का टेस्ट और अच्छा हो जाए। क्योंकि आपने कभी कभार नोटिस किया होगा कि आप कुकर में जब palak दे के दाल उबालते हैं तो उसका टेस्ट बहुत अलग आता है। अगर आप इस तरह से बनाएँगे तो इसका जो न्यूट्रिशंस है वो और अच्छा होगा और ये ज़्यादा हेल्दी भी है। आप एक बार इस तरीके से ज़रूर ट्राई करें, आप लोग को ज़रूर पसंद आएगा। लगभग हमारा palak रेडी है। थोड़ी देर और इसको फ्राई करेंगे, अच्छे से रोस्ट करेंगे। तो यहाँ आपको सब्जियों के चंक्स दिख रहे होंगे जो बिल्कुल भी मैंने ज़्यादा इसको कुक नहीं किया है। palak हमारा रेडी हो गया है। अब हम दालों को चेक कर लेते हैं। यहाँ दालों में मैंने दो सीटी लगाई है। ये हमारी अच्छी सी कुक हो गई है। अब इसमें हमने जो palak फ्राई किया था वो इसमें हम डाल देंगे और इसमें मैं एक गिलास पानी डालूँगी। आप अपने हिसाब से गाढ़ा या पतला दाल को रख सकते हैं। एक गिलास पानी डालने के बाद मैंने इसको कवर कर दिया था, बट मैंने सीटी नहीं आने दी है। हमें इसको बॉईल करना था। तो लीजिए हमारी dal palak रेडी है। मैं इसे अब चावल के साथ सर्व कर रही हूँ। आप चाहे रोटी या पराठे के साथ या चावल के साथ सर्व करें। हमारे यहाँ पे चावल के साथ ही खाया जाता है। Try this healthy and unique recipe.